हाय दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि आप एक्सेल में कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के लिए जैसे आप शीट देख पा रहे हैं, यहाँ पर अगर हम 50,000 एंटर करते हैं तो 50,000 का दो परसेंट के हिसाब से 12 ईयर के टेन्योर से ये कंपाउंड इंटरेस्ट हमें कैलकुलेट करके दे देता है। यहाँ पर आप 60,000 करते हैं, जैसे कि आप प्रिंसिपल चेंज करते हैं आपका compound interest chart already change हो जाता है। तो आप ये क्या चार्ट कैसे बना सकते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक और आपको बताएंगे कि आप इस कैलकुलेटर को कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले आप डेटा, हम डेटा को रिमूव कर देते हैं और आपको दिखाते हैं कि आप कैलकुलेटर कैसे बना। सबसे पहले आप देखिए फर्स्ट ईयर में प्रिंसिपल आपका क्या होगा, ये, ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट है, आपने सिक्सटी थाउजेंड इन्वेस्ट किए हैं। ओके, इंटरेस्ट क्या होगा, principal multiply by rate of interest. आप रेट ऑफ इंटरेस्ट को यहाँ लॉक कर दीजिए, जैसे क्योंकि आप फॉर्मूला जैसे ही नीचे ड्रैग करेंगे तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज ना हो, तो इसको आप यहाँ कर दिए, इंटरेस्ट आ गया। अब प्रिंसिपल क्या हो गया फर्स्ट ईयर के एंड का, ये प्रिंसिपल प्लस ये इंटरेस्ट, ये आपका फर्स्ट ईयर के एंड का अमाउंट हो गया जो आप सेकंड ईयर इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये कंपाउंड इंटरेस्ट है इसलिए ये सेकंड ईयर का प्रिंसिपल हो गया। उसके बाद इंटरेस्ट हमने सेम ही था, हमने फार्मूला बी टेन है, लॉक नहीं करा, जैसे नीचे पेश करेंगे बी इलेवन हो जाएगा ऑटोमेट, और सी सिक्स को लॉक कर चुके हैं तो दो परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट ही रहेगा, तो इसको यहाँ कर दीजिए। और यहाँ पर बी टेन था बी इलेवन हो जाएगा, सी टेन था सी इलेवन हो जाएगा। चेंजेस कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ पेश करना। नाउ आपको कुछ नहीं करना, आपको इस फॉर्मूले को नीचे तक ड्रैग करना है, इस फॉर्मूले तक को नीचे तक ड्रैग करना है और इस फॉर्मूले को नीचे तक ड्रैग करना है। ये देखिए आपका पूरा चार्ट ऑटोमेटिक प्रिपेयर हो गया, चाहे आपके बारह मंथ बारह ईयर हो, ट्वेंटी फोर ईयर्स हो, एक साल हो, दो साल हो, आपको सिर्फ फर्स्ट टू सेल्स पे काम करना है और आपका कंपाउंड इंटरेस्ट बिल्कुल बन जाएगा। एक बार हम आपको दोबारा दिखा देते हैं। ये देखिए सबसे पहला ये है फर्स्ट ईयर का प्रिंसिपल, क्योंकि हमने यही इन्वेस्ट करा है, इसको यहाँ एंटर करेंगे। उसके बाद इंटरेस्ट क्या है, ये प्रिंसिपल मल्टीप्लाई बाय ये परसेंटेज, परसेंटेज को लॉक कर दीजिए ताकि नीचे पेश करने पे ड्रैग ना हो। ये आपका इंटरेस्ट आ गया। अब फर्स्ट ईयर के एंड में आपका प्रिंसिपल हो जाएगा ये, तो यही प्रिंसिपल हमें सेकंड ईयर के ओपनिंग में हो गया। इंटरेस्ट हमें ऊपर लॉक कर रखा है, compound interest formula copy paste. अब इसको ड्रैग कर दीजिए, इसको ड्रैग कर दीजिए, इसको भी ड्रैग कर दीजिए, तो ऐसे आपका ये कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेटर बन जाएगा और आप ऐसे इजीली कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेटर बना सकते हैं। यहाँ पर जैसे ही हम देखिए अमाउंट चेंज करेंगे, आपका कैलकुलेटर भी अमाउंट चेंज कर देगा। तो ये फाइल हमने डिस्क्रिप्शन लिंक में भी डाली है, आप इसको डाउनलोड करके प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और ऐसी ही एक्सेल रिलेटेड वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching our video.